Welcome students, myself Amit Bansal lecturer. आज मैं आपके लिए ई एल तीन सौ दस के अंतर्गत TAX SYSTEM यानी कर व्यवस्था पर ई वीडियो लेक्चर सीरीज़ का प्रथम भाग लेकर आया हूँ। इस लेक्चर में हम करों से संबंधित कुछ प्रारंभिक बातें सीखेंगे। कर क्या है? What is tax? Tax वह माध्यम है जिसके द्वारा सरकारें अपने नागरिकों और कंपनियों पर लेवी या चार्ज लगाकर अपने विभिन्न प्रकार के खर्चों के लिए धन जुटाती हैं। टैक्स क्यों लगाया जाता है? किसी भी देश में टैक्स या कर से प्राप्त पैसा सरकार के राजस्व या आय का बहुत बड़ा स्रोत है। कर लगाने से जो पैसा प्राप्त होता है उससे न केवल देश में विकास कार्य कराए जाते हैं, बल्कि विभिन्न कल्याणकारी योजनाएँ भी चलाई जाती हैं। इसके अलावा टैक्स लगाने का एक उद्देश्य देश में आय की असमानता को कम करना भी है। कभी-कभी टैक्स लगाकर सरकार किसी विशेष उत्पाद के उपभोग पर नियंत्रण भी करती है। इसके अलावा टैक्सेशन या कराधान के माध्यम से सरकारें स्थानीय उद्योगों को संरक्षण भी दे सकती हैं। टाइप्स ऑफ टैक्सेस, कर कितने प्रकार के होते हैं? ये दो प्रकार के होते हैं। पहला है डायरेक्ट टैक्सेस या प्रत्यक्ष कर और दूसरा है इनडायरेक्ट टैक्सेस या अप्रत्यक्ष कर। इन्हें एक एक करके समझते हैं। डायरेक्ट टैक्सेस, प्रत्यक्ष कर क्या है? प्रत्यक्ष कर वे कर हैं जिनका भुगतान व्यक्तियों या कंपनियों द्वारा सीधे या प्रत्यक्ष रूप से सरकारों को किया जाता है। यानी इसे मैं दूसरे शब्दों में कहना चाहूं, प्रत्यक्ष करों की स्थिति में कर देने वाला और कर चुकाने वाला एक ही पक्ष होते हैं। प्रत्यक्ष कर सामान्यतः इनकम यानी आय, प्रॉफिट यानी लाभ, प्रॉपर्टी यानी संपत्ति आदि पर लगाए जाते हैं।
ये वे कर हैं जो सामान्यतः वस्तुओं या सेवाओं पर नहीं लगते, तो ये डायरेक्ट टैक्सेस हुए। उदाहरण देखते हैं, इनकम टैक्स यानी आयकर, wealth tax, gift tax, property tax, capital gain tax, ये सभी प्रत्यक्ष करों के उदाहरण हैं। इनमें से सबसे महत्वपूर्ण कर इनकम टैक्स यानी आयकर की चर्चा मैं विस्तार से अलग से करूंगा। करों का दूसरा वर्ग है इनडायरेक्ट टैक्सेस का, अप्रत्यक्ष करों का। ये कौन से कर हैं? ये वे कर हैं जिसमें टैक्स चुकाने वाला और टैक्स देने वाला अलग-अलग हो सकते हैं, यानी इसमें करों की बर्डन दूसरों पर शिफ्ट की जा सकती है, इसीलिए इन्हें अप्रत्यक्ष कर का नाम दिया गया है। ये कर सामान्यतः वस्तुओं और सेवाओं पर लगाए जाते हैं, न कि आय या लाभ पर। अब इसे एक उदाहरण से समझते हैं। जब हम बाजार से कोई वस्तु क्रय करने के लिए जाते हैं तो हमें उसकी कीमत चुकानी पड़ती है। मान लीजिए आपने एक वस्तु एक दुकानदार से सौ रुपये में खरीदी। वास्तव में इस सौ रुपये में उस वस्तु पे लगने वाला कर भी शामिल है। तो ये कर किसने चुकाया? आपने, उपभोक्ता ने। इसे आपने पे किया। ये कर किसके पास गया? ये दुकानदार के पास गया। अब दुकानदार किसको ये कर जमा कराएगा जो आपसे प्राप्त हुआ? ये सरकार को जमा कराएगा। तो इस प्रकार यद्यपि ये कर आपने दिया, आप टैक्स पेयर हैं और अल्टीमेटली सरकार के पास ही जमा हो रहा है, लेकिन इन दोनों पक्षों के बीच में एक और पक्ष मौजूद है, वो है दुकानदार। तो इस प्रकार ये टैक्स अप्रत्यक्ष रूप से सरकार के पास पहुंचता है। और ये हम कैसे चुकाते हैं? यदि ये टैक्स उस वस्तु पे नहीं लगाया जाता तो हमें उसकी कम कीमत देनी पड़ती। तो वास्तव में जो पैसा हम उस वस्तु को खरीदने के लिए चुकाते हैं उसमें उसका टैक्स भी छुपा हुआ है, जो हम दुकानदार के माध्यम से अल्टीमेटली सरकार को जमा कराते हैं। इसलिए इन्हें इनडायरेक्ट टैक्सेस कहा जाता है। ध्यान रखें, इनडायरेक्ट टैक्सेस वो टैक्स हैं जो उत्पादन, बिक्री या वस्तुओं और सेवाओं के एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने पर लगाए जाते हैं। अब इन टैक्सों में कौन-कौन से टैक्स शामिल हैं, उदाहरण देखते हैं। सेल्स टैक्स यानी बिक्री कर यानी वैट, वैल्यू एडेड टैक्स, केंद्रीय बिक्री कर यानी CST, excise duty, custom duty, service tax आदि आदि आदि। ये सभी इनडायरेक्ट टैक्सेस के उदाहरण हैं। अब इनमें से कुछ ऐसे टैक्स हैं जैसे सेल्स टैक्स या VAT, CST, excise duty, service tax, जो लगभग खत्म किए जा चुके हैं और इन सभी टैक्सों के स्थान पर सिंगल टैक्स अस्तित्व में आ गया है, जिसे गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स या जीएसटी कहते हैं। अब टैक्सों से संबंधित कुछ और शब्दावलियों की भी चर्चा कर लें। इसमें सबसे पहले आता है सेस यानी उपकर। अभी हमने कर देखा तो ये उपकर क्या है? सेस भी एक प्रकार का टैक्स ही है जो अस्थायी रूप से लगाया जाता है सरकारों द्वारा। किस पे लगाया जाता है? ये टैक्स के ऊपर लगाया जाने वाला अतिरिक्त टैक्स है, जिसका उद्देश्य एक विशेष कार्य के लिए धन जुटाना है। जैसे मान लीजिए सरकार का एक कार्यक्रम था स्वच्छ भारत अभियान। इस अभियान के लिए पैसे की व्यवस्था करने के लिए सरकार ने स्वच्छ भारत सेस नाम से एक उपकर लगाया। इसी प्रकार स्वास्थ्य एवं शिक्षा उपकर है जो चार परसेंट की रेट से अभी भी लगाया जाता है। रोड टैक्स, रोड सेक्स है। ये सभी उपकरों के उदाहरण हैं। तो उपकर क्या हुआ? टैक्स के ऊपर लगाया जाने वाला एक अस्थायी टैक्स जो किसी विशेष उद्देश्य की पूर्ति तक ही लगाया जाता है। जब उस उद्देश्य की पूर्ति हो जाती है तो ये हटा दिया जाता है। तो ये सेस हुआ। इसी प्रकार का एक और टैक्स है जिसे सरचार्ज या अधिभार कहते हैं। सरचार्ज भी एक टैक्स ही है, ये एक अतिरिक्त टैक्स है। ये तब लगाया जाता है जब किसी व्यक्ति या कंपनी की आय एक निश्चित सीमा से ऊपर चली जाती है। जैसे उदाहरण के लिए वर्तमान में जिन वेतन भोगी व्यक्तियों की आय 50 लाख से लेकर एक करोड़ सालाना है, उन्हें सामान्य कर के अलावा 10 प्रतिशत अधिभार भी देना होता है। तो इनका उद्देश्य किसी विशेष कार्य के लिए धन जुटाना नहीं है। ये जेनरिक नेचर में है, ये सामान्य प्रकृति के हैं तथा इनका मुख्य उद्देश्य कम आय ग्रुप तथा उच्च आय ग्रुप के बीच जो असमानता पैदा हो जाती है उसको कम करने के लिए किया जाता है। तो ये आज का हमारा लेक्चर यहीं समाप्त होता है। आज हमने करों से संबंधित प्रारंभिक जानकारी प्राप्त की। आशा करता हूँ आपको लेक्चर पसंद आया होगा। यदि आपका कोई प्रश्न है, कोई शंका है, कोई जिज्ञासा है तो आप पूछ लें। धन्यवाद।